हेलो CDS ASPIRANTS, उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और 16 अप्रैल कल के लिए आप लोग रेडी होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का जो पर्पज़ है वो ये है कि कल जो आपका एग्जाम होने वाला है 16 अप्रैल को लेकर आप सब लोग बहुत एक्साइटेड भी हैं। पूरे ईयर जो आपने हार्डवर्क किया है वो कल आपको रिफ्लेक्ट करना है और वहीं से आप लोग का फ्यूचर डिसाइड होना है। तो कल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट डे होने वाला है। और दोस्तों अगर मैं बात करूं तो मुझे तो पता है, मैं बहुत कॉन्फिडेंट हूं कि आप सब लोग कर सकते हैं। I know very well, और आप लोग करेंगे ये भी मुझे अच्छे से पता है। मेरे दोस्तों, लास्ट टाइम में क्या अप्रोच होना चाहिए CDS को लेकर, किस चीज़ को हमें फोकस करना है, ये पिछले 10 सालों का जो एक्सपीरियंस है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। देखिए, अगर CDS की बात करता हूं तो 120 क्वेश्चंस आते हैं। 120 क्वेश्चंस में दोस्तों हमारे पास 20 क्वेश्चंस आ रहे हैं रीअरेंजमेंट, ये सब लोग जानते हैं। 20 क्वेश्चंस आते हैं पैराजम्बल सेंटेंसेस कहिए, आप लोग रीअरेंजमेंट कहिए, जो भी आपको कहना है you can say. और दोस्तों इसको लेकर मैंने बहुत सारी वीडियोस भी बनाई है। अगर कोई स्टूडेंट ने मेरा डे 1, डे 2, डे 3, डे 4 एक सीक्वेंस में देखा है तो वो सब लोग रीअरेंजमेंट बहुत अच्छे से सोल्व कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात और, रीअरेंजमेंट 10 रीअरेंजमेंट बहुत ईजी आ रहे हैं और 10 रीअरेंजमेंट टफ हैं दोस्तों। टफ मतलब इतने भी टफ नहीं है, थोड़ा सा लेवल ऑफ डिफिकल्टी थोड़ा सा ज़्यादा कर दिया है। देखो भाई, 10 रीअरेंजमेंट आप लोग के पास ऐसे आ रहे हैं कि फर्स्ट सेंटेंस गिवन है एंड लास्ट गिवन है और बीच में जो चार है उनको अरेंज करना है। और 10 सेंटेंस CDS में ऐसे आ रहे हैं, 10 रीअरेंजमेंट ऐसे आ रहे हैं जिनमें पी क्यू आर एस को रीअरेंजमेंट करना है। तो पैनिक नहीं होना। सबसे पहले तो मैं उन लोगों को ये कहूँगा जिन लोगों ने खूब मेहनत की है। आज देखिए, आज जो तैयारी है, अब जो पढ़ना है वो हमें वही रिविजन करना है जो हमने अब तक पढ़ लिया है। अब हमें ज़्यादा ध्यान देने की नीड नहीं है बिल्कुल भी कि हम एक्स्ट्रा और पढ़ें, जितना हमने पढ़ा है उसे रिवाइज करना है, सबसे पहला पॉइंट। और देखिए मैंने कहा रीअरेंजमेंट का जो ट्रिक है वो आप लोग अपने इंट्यूशन से ही बनाते हैं और वो बन जाएगा। तो पहला पॉइंट मैंने कहा रीअरेंजमेंट आपको करना है, 20 क्वेश्चंस हैं। और दोस्तों ध्यान से सुनिए, 3 आपके पास क्लोज टेस्ट आ रहे हैं और इन क्लोज टेस्ट में अगर आपने थोड़ा सा भी अच्छे से अपने माइंड से चीजों को सोचकर क्वेश्चंस लगाए, अगर थोड़ा सा भी समझा उसको, तो ये 3 क्लोज टेस्ट में से मैं उम्मीद करता हूं, अगर एक क्लोज टेस्ट में 5 क्वेश्चंस भी हैं तो मैं उम्मीद करता हूं कि 3 क्लोज टेस्ट में आप लोग 12 क्वेश्चंस तो राइट करके आएंगे, ऐसा मुझे लगता है। 3 क्लोज टेस्ट में कितने 12 क्वेश्चंस तो मुझे पता है कि मिनिमम आप लोग करके ही आएंगे, I know very well. दोस्तों थोड़ा सा समझना है, मैं फिर कहूंगा हम लोगों को ना एक सूझबूझ से काम लेना है, सूझबूझ से काम लेना है हम लोगों को। हम लोग को ना पैनिक नहीं होना, हम देखकर ना बड़ा जल्दी हड़बड़ा जाते हैं, तो किसी को भी हड़बड़ाना नहीं है पेपर में, बहुत रिलैक्स हो जाना है, कूल हो जाना है, ठीक है ना। तो आज की रात आपकी मुझे पता है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है।
दूसरा देखिए मैं आप लोगों को क्या कहूंगा, नेक्स्ट जो पढ़ना है आपके पास तीन आते हैं आरसी। आरसी कहिए मतलब जिसको मैं कॉम्प्रिहेंशन कह रहा हूं, है ना, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, या फिर यूं कहिए दोस्तों पैसेज। ये जो तीन पैसेज हैं, ये पैसेज भी बहुत इजी आते हैं अगर थोड़ा सा भी आपने स्टडी किया हुआ है। और मुझे पता है आप लोगों ने बहुत स्टडी किया, मैं जानता हूं, मैं बहुत कॉन्फिडेंट हूं एक्चुअली आप लोगों को लेकर, क्योंकि जितने भी स्टूडेंट मुझसे पढ़े हैं उनको लेकर, सबको लेकर मैं कॉन्फिडेंट हूं। बहुत सारे लोग, है ना, यहाँ कैमरे पे तो मैं उनका नाम नहीं बोलूंगा, जो लोग बहुत अच्छा इंग्लिश में कर रहे थे, मुझे पता है, है ना, तो वो आरसी जो है ना बहुत अच्छे से कर सकते हैं। थोड़ा सा सोचना है, गो बैक मेथड लगा लेना है, हम लोग को क्वेश्चन पढ़ना है, पैराग्राफ पे जाना है, क्वेश्चन पढ़ना है, पैराग्राफ पे जाना है। तो मुझे पता, देखिए तीनों इंपॉर्टेंट सेक्शन है और नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ से बहुत ज़्यादा आते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चंस यहाँ से आ रहे हैं अप्रोक्स, फिफ्टीन क्वेश्चंस यहाँ से और लगभग फिफ्टीन क्वेश्चंस यहाँ से। अगर मैं बात करूँ ट्वेंटी फिफ्टीन फिफ्टीन, देखिए फिफ्टीन फिफ्टीन थर्टी और ट्वेंटी, सीधे सीधे फिफ्टी क्वेश्चन है आप लोग के पास। नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा भी यहाँ से आते हैं। ये तो मैंने मिनिमम कहा है कि मिनिमम इतने क्वेश्चंस तो आपको यहां से मिलने ही हैं। ट्वेंटी का अरेंजमेंट फिक्स है, क्लोज टेस्ट में थोड़ा कम और ज्यादा हो सकता है, आरसी में थोड़ा कम और ज्यादा हो सकता है। नेक्स्ट पॉइंट, जितने लोग कहते हैं कि लेटेस्ट पैटर्न, लेटेस्ट पैटर्न को आपको कंफ्यूज नहीं होना है। लेटेस्ट पैटर्न्स में दोस्तों इस बार सितंबर वाला जो एग्जाम हुआ था उसमें क्या था, होमोनिम्स पूछे गए थे ना, क्या था, होमोनिम्स पूछे गए थे और टेन होमोनिम्स थे। एक्चुअली ये और इजी हैं, आपको किसी को भी पैनिक नहीं होना है। क्वेश्चन वर्ड दिया हुआ था और वर्ड के अकॉर्डिंग पूछ रहा है कि किस सेंटेंस में इसका यूज, अप्रोप्रिएट यूज है। दो वर्ड दिया हुआ है, जैसे अगर मैं बात करूं बहुत सारे वर्ड थे, मैंने बहुत सारे वर्ड एक्चुअली आप लोगों को मैंने अपने प्लेलिस्ट में होमोनिम्स कराए भी हैं। और अभी वो लोग जो होमोनिम्स को कहां से पढ़ना है, जैसे आज की रात बचा हुआ है, मैं उनको ये कहूंगा कि एक तो आप मेरा प्लेलिस्ट देख लें और एसपी बख्शी, एसपी बख्शी के जो होमोनिम्स हैं उनको जरूर देख कर जाएं, है ना दोस्तों। एसपी बख्शी के जो होमोनिम्स हैं उनको जरूर देख लें, जो बहुत हेल्प करेंगे आपको। सेकंड पॉइंट, जो लोग कह रहे हैं कि सिनोनिम एंटोनियम नहीं आया था, इसकी कोई गारंटी नहीं है, हो सकता है इस बार आ जाए। देखिए मैं क्या बोल रहा हूं। और इडियम्स एंड फ्रेजल, देखिए इडियम्स एंड फ्रेजल वर्ब बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, आप लोग पढ़ सकते हैं, जिसको लेकर मैंने बहुत सारी वीडियोस भी बनाई हैं फ्रेजल वर्ब्स को लेकर। तो दोस्तों देखिए एरर की अगर मैं बात करता हूं तो आपके पास मिनिमम टेन क्वेश्चंस आने हैं एरर में। तो मैं तो आप लोग को यही कहूंगा बिल्कुल एकदम इजी वे में, है ना, एकदम इजी वे में। थोड़ा सा एक्चुअली क्या हो रहा है, हाँ, इजी वे में क्वेश्चन को समझना है और कर देना है, पैनिक बिल्कुल नहीं होना। सबसे पहला पॉइंट किस पर, रीअरेंजमेंट पर फोकस करें, जो मैं अपने एक्सपीरियंस की बात कर रहा हूं, रीअरेंजमेंट। सेकंड पॉइंट मैंने क्या कहा है कि आप लोग क्लोज टेस्ट पर फोकस करेंगे। नेक्स्ट मैंने कहा पैराग्राफ पर फोकस करेंगे। और फिर एरर में देखिए, अगर एरर की बात करता हूं तो दोस्तों एरर वाला जो पोर्शन है ना, तो मैक्सिमम एरर आ रही है, जो मेरा एक्सपीरियंस है वो कंजंक्शन को लेकर बहुत ज्यादा एरर आ रही है, कंजंक्शन को लेकर एरर आ रही है दोस्तों।
वर्ब को लेकर बहुत ज्यादा एरर पूछी जाती है। और एक यहीं पर टॉपिक है फिक्स्ड प्रीपोजिशन। फिक्स्ड प्रीपोजिशन को लेकर हर बार एरर पूछी जाती है। और यहीं पर एक टॉपिक और मैं कहूंगा कि आप लोग देखिए कंजंक्शन पढ़कर जाएं, थोड़ा सा उसका ओवरव्यू ले लें, जैसे नाइट बचा हुआ है, है ना, वर्ब देख लें आप लोग और फिक्स्ड प्रीपोजिशन। और एक टॉपिक और मैं यहां रखना चाहूंगा कंडीशनल सेंटेंस। इन टॉपिक को आपको डेफिनेटली पढ़कर जाना है, कंडीशनल सेंटेंस। तो दोस्तों मेरा जो एक्सपीरियंस है, जो मैं देख रहा हूं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहां से बहुत ज्यादा आते हैं। दूसरा पॉइंट, 10 क्वेश्चंस तो आपके पास, 10 क्वेश्चंस तो आपके पास ऐसे आ रहे हैं कि देता है वर्ड, किस वर्ड को अंडरलाइन करना है। एक्चुअली क्या है कि सेंटेंस गिवन है, वो सेंटेंस गिवन है, नीचे चार ऑप्शंस है और अंडरलाइन जिसको कर दिया, जिन लाइंस को अंडरलाइन कर दिया है, भाई लाइन में जिन वर्ड को अंडरलाइन कर दिया है, तो पूछ रहा है कि इसको रिप्लेस कौन से सेक्शन से करेंगे। ये भी थोड़ा सा अगर आपने अपने इंट्यूशन से काम लिया तो दोस्तों मुझे पता है सब लोग इन होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, सभी को मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं कल को लेकर। My best wishes always with you. और मुझे बताया सब लोग रॉक करके आने वाले हैं, मैं बहुत ही कॉन्फिडेंट हूं कल के लिए। दोस्तों इसका एनालिसिस भी मैं कराऊंगा, जब कल पेपर हो जाएगा तो एनालिसिस के साथ मिलेंगे। Thank you, thank you, thank you, thank you very much.